हे स्टूडेंट्स, बच्चों आज हम डेजर्ट पढ़ेंगे, हमारा लास्ट लैंड फॉर्म। इस चैप्टर में हमने माउंटेन्स पढ़े, प्लेटोज पढ़ी, रिवर्स पढ़े, प्लेन्स पढ़े जहाँ पे हम लोग रहते हैं, जो हमारा बेसिक लैंड फॉर्म है, ठीक है। प्लेन्स भी पढ़े, रिवर्स पढ़े लास्ट रिसेंटली, एंड अब finally we are going to study about deserts. तो डेजर्ट्स आप सब को नॉलेज होगी डेजर्ट एक्चुअली क्या होता है। It's a simply it's a vast piece of land covered with sand. Sand से ढका हुआ एक बड़ा सा लैंड, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, डेजर्ट कहते हैं। यहाँ पे क्लाइमेट कैसा होता है, extreme climate. Extreme climate means बहुत गर्म एंड ठंड में बहुत ठंडा, इस टाइप में कुछ, मतलब रात में ठंडा हो जाना, दिन में बहुत गर्म, that is extreme type of climate. क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो आप देखोगे कि सैंड है वो हीट एब्जॉर्ब कर लेती है, ये सारे फीचर्स हैं, हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। और इसकी एक्सट्रीम क्लाइमेट की वजह से क्या होता है, यहाँ पे बहुत लिमिटेड वेजिटेशन होती है एंड बहुत लिमिटेड एनिमल्स होते हैं। वेजिटेशन मीन्स जो क्रॉप्स या प्लांट्स यहाँ ग्रो करते हैं वो बहुत लिमिटेड होते हैं, ठीक है। जो ऐसी जगहों पे अपने आप को मैनेज कर पाते हैं, अडेप्ट हो पाते हैं, वही प्लांट्स यहाँ ग्रो करते हैं। चलिए फीचर्स ऑफ डेजर्ट्स की बात करेंगे, क्या फीचर्स हैं डेजर्ट के। सबसे पहला हम देख चुके हैं, बहुत एक्सट्रीम क्लाइमेट है। एक्सट्रीम क्लाइमेट मैंने आपको बताया कि दिन बहुत गर्म होंगे और रातें बहुत ठंडी होंगी, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट इसका फीचर देखते हैं। ये एक्सट्रीमली ड्राई होते हैं, मतलब यहाँ पे रेनफॉल, एक वर्ड यूज़ होता है स्कैंटी रेनफॉल, आप उसको वेरी लिटिल रेनफॉल भी कह सकते हो। तो यहाँ पे रेनफॉल बहुत कम होती है। फिर थर्ड फीचर और बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है यहाँ पे सैंड ड्यून्स और सैंड स्टॉर्म्स के बारे में। बच्चों सैंड के बहुत तेज़ स्टॉर्म्स यहाँ चला करते हैं एंड जैसे विंड ब्लो होती है तो सैंड क्या होती है, एक जगह से उड़ के दूसरी जगह पे कलेक्ट हो जाती है एंड एक छोटे छोटे हिल्स बना लेती है सैंड के, जिसे कहते हैं सैंड ड्यून्स, ठीक है। These are small hills of sand. ये अपनी प्लेसेस चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए यहाँ से सारी सैंड उड़ के यहाँ से थोड़ी दूर पे सैंड ड्यून्स बना लिया, एक हिल बना लिया, अब वापस अगर अपोजिट साइड में हवा उड़ी तो वो वापस सैंड बिखर जाएगी, ठीक है। अब चलिए नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट, आपको ये थ्री पॉइंट समझ में आए पहले? क्या क्या बताया मैंने? मैंने यहाँ पे आपको एक्सट्रीम क्लाइमेट के बारे में बताया। एक्सट्रीम क्लाइमेट मैंने बताया क्या होता है, दिन में बहुत गर्म, रात में ठंडा, दैट इज़ एक्सट्रीम क्लाइमेट. और मैंने क्या बताया, यहाँ बहुत ड्राइनेस होती है। अगर आप खुद इमेजिन करो डेजर्ट में तो आप क्या इमेजिन करोगे? बहुत सारी गर्मी, कैमल्स, सैंड, राइट। तो ये सारी चीज़ें आप इमेजिन करोगे, पानी की कमी, the women taking pots of water, right. ये सब हमारे ख्याल में आता है जब हम uh, बात करते हैं किसकी, डेजर्ट्स की। और क्या है यहाँ पे, सैंड ड्यून्स होते हैं। सैंड ड्यून्स मैंने आपको बताया, सैंड स्टॉर्म्स बताया। और बच्चों एक चीज़ और, जब हम कोई भी डेजर्ट के बारे में सोचते हैं तो हमको एक चीज़ और याद आती है, वो है एक प्लांट जिसका नाम है कैक्टस। ठीक है, कैक्टस, इसको हम कैक्टी भी कहते हैं। और ऐसे ही एक प्लांट होता है डेट का, वो खजूर हम कहते हैं उसको। तो ये दो प्लांट्स हैं जो बहुत ज़्यादा ड्राई कंडीशंस में भी इनकी रूट्स बहुत लंबी होती है, डीप इनसाइड द ग्राउंड जाती हैं। तो ये क्या करते हैं, बहुत कम पानी में भी एडजस्ट कर लेते हैं, इनको पानी की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, चलिए सेकेंड लास्ट फीचर पढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फीचर डेजर्ट का, that is oasis. That is oasis. Oasis क्या होता है? वाटर पूल्स या स्प्रिंग जो कहीं कहीं पे मतलब सरफेस पे थोड़ा पानी आ जाता है ग्राउंड में, इनको इसी को ओएसिस कहते हैं। डेजर्ट में किसी किसी जगह पे एक छोटा सा वाटर पूल या स्प्रिंग बन जाता है, ठीक है, उसको हम ओएसिस कहते हैं। जो डेट पाम्स हैं यानी जो खजूर के जो पेड़ होते हैं वो इसी के आसपास उगते हैं। लास्ट पॉइंट देखेंगे बच्चों, deserts western part of the continent में लोकेटेड होते हैं। यूजुअली कोई भी कॉन्टिनेंट है उसके वेस्टर्न पार्ट में डेजर्ट्स पाए जाते हैं। ठीक है, आप हमारी कंट्री की बात करिए तो हमारी कंट्री में जो हमारा, अ, डेजर्ट है, इंडियन डेजर्ट, थार डेजर्ट, वो कहाँ है? वेस्टर्न पार्ट में है। ठीक है, फेमस डेजर्ट्स की बात करें तो अफ्रीका का सहारा डेजर्ट लार्जेस्ट डेजर्ट है, वो बहुत फेमस है। इंडिया का थार डेजर्ट, फिर ग्रेट सैंडी डेजर्ट ऑस्ट्रेलिया का, एंड पैटागोनिया साउथ अमेरिका का। सो आपका होमवर्क है, आपको सैंड ड्यून्स एंड ओएसिस की डेफिनेशंस लिखनी है।